अल्ट्रा भक्ती चैनल पर आपका स्वागत है और नए वीडियोज के लिए सब्सक्राइब करें और बेल वाले बटन को दबाना न भूलें संद्र के स्पर्ष से जन्न वा अघ्रात्र संदू को देख कर इंदृ भैभीत हो जाते हैं शुक्राचारिक अचिसर्द्ह को नीत ज्याम की शिक्राइब उधर सिंधु से भैवी देवराज इंद्र अपने भाई सुर्य के समीप प्रकट होकर कहते हैं भाई या सुर्य दे यह दोश्ट सिंधु देते मात्र कह ही नहीं रहा आप से वर्दान प्राप्त कर यह संसार के लिए एक संकट बन जाएगा प्रणाम देवराज नहीं सुर्य देव नहीं संसार के लिए मैं देवराज हूं कि तु आपके लिए मात्र भाईया हूं भाई तो हम अवश्य हैं देवराज परन्तु मर्यादा और सम्मान की दृष्टी से आपका आधर करना मेरा परमकर्तव है कहें क्या ग्या है भाईया सूरिय उस दुष्ट की घोशा तो आप सुन चुके हैं आपका वरदान प्राप्त कर वो प्रिथ्वी और स्वर के लिए संकट बन जाएगा कि मैं आपसे यही कहना चाहता हूं कि आ आप आप उस दुष्ट को वर्दान ना दे मैं तो करतवी के पत का पथिक हूं देवराज ना तो मैं किसी के कारे में हस्तक्षेफ करता हूं और ने ही मुझे किसी का हस्तक्षेव अपने कारे में प्रिये है ये प्रश्ण हस्तक्षेव का नहीं है भाईया ये ये संसार के कल्यान और जनहित का प्रश्ण है मैं जानता हूं दिवराज मैं जानता हूं कि संसार कल्यान और जनहित से अधिक आपको अपने स्वर्ग की चिंता है सत्थि कहा है रहाओ अ अगर सत्थि को सुनकर आप आहत हो रहे हों तो ये बात प्रमालित होती है कि मेरा कथन सत्थि है मैं आपको आग्या भी दे सकता हूं सूरेदेव और आपको विवश होकर मेरी आग्या का पालन करना ही होगा ऐसी भूल ना करिएगा देवराज कि छोटा भाई बड़े भाई की आग्या की उपिक्षा करे इससे आपके संसार के कल्यान की भावना को बीड़ा पहुचेगी तुम अपनी मर्यादा की सीमा लांग रहे हो सुर्यदेव देफता होने के कारण देवराज एंद्र की आग्या मानना तुम्हारा परम करतव्य है मुझे अपने कर्तव्यों का भली भाती ज्यान है दिवराज क्योंकि मैं अपने कर्तव विपत पर कभी भी चूप नहीं करता जहां तक आपकी आग्या मानने का प्रश्ण है तो मैं ऐसी किसी भी आग्या को स्विकार नहीं करता जिसमें किसी का व्यक्तिकत स्वार्थ छिपा कि सूर्य कि तुमने मुझे स्वार्थी कहकर अपने सवनाश को आमंत्रित किया है कि तुम्हें मेरे आग्या का पालन करना ही होगा कि तुम इस दोष्ट को वर्दान देने कदा भी नहीं जाओगे अगर ये मेरी निश्ठा पूर्वक आराथना करेगा तो मैं इसे वर्दान अवश्य दूगा देव राज इंद्र की उपेक्षा करके तुमने उचित नहीं किया सूर्य देव कि समय आने पर इसका दंड मैं तुम्हें अवश्य दूगा हूँ कि आपकी दिराशा और उदासी इस बार का संकेत दे रही है कि आपका मन केलाश पर नहीं है नहीं नहीं मेवरेश्वर ऐसी कोई बात नहीं है तो फिर कैसी बात है नंदी महराज अच्छा एक बात दो बताओ बोरी पुद्र श्री गडेश और भैय कार्थिके का मिलन अवश्य ही आनन्द मैं रहा होगा माता पार्वती भी लंबे समय के पश्याद भैय कार्थिके को देखकर अत्यांत प्रसन्द ही होगी हाँ मैयुरेश्वत वो द्रिश्य अत्यांत आनंद दायक था दोनों भाई गले मिल रहे थे माता पार्वती तो कुमार कार्थिके को हर्देशी लगा रही थी नाना नानी के तो हर्षका ठिकाना ही नहीं था सत्य तो यह है कि मेरा मन भी कर रहा था कि सदा सदा के लिए हम को ही रहे जाएं उनमें से किसी को भी मेरा स्मरण नहीं हुआ नंदी महाराज क्या उनमें से कोई भी मुझ से मिलने का इच्छोक नहीं था परन्तु आप यहां पहुंच चुके यह सुनकर मैयुरेश्वर मेरी प्रसनता का पार नहीं रहा मैं दोड़ा दोड़ा हिमाचल कैलाज चला आया यह तो तो मुझे प्रसन्न करने के लिए कह रहे हो अभी तो तुमने कहा था तुम्हारी इच्छा मी सदा सदा के लिए हिमाले महल में रह जाने की थी और अब कह रहे हो कि मेरा नम सुनते ही तुम दोड़े-दोड़े चले आए मैं सत्य कह रहा हूं मेरी मुझे प्रसंद करने का अभ्यास से प्रयासुना करो मैं तुम के हिमाले महेल का समाजा शोनकर अत्यंत champion प्रसंन हुँ और इस कारण भी प्रसंन हुँ कि मुझे अकेले को पिताशी श्रीषिप शंकर की परणफ़पावन छेवा का अवसरप्रापक हुआ मेरी किसी बात से आपको पीड़ा पहुंची हो तो मन छोटा ना करो नंदी महाराद मैं तो यूही परिहास कर रहा था पिताशी ने मुझे अपनी सेवा का अफसर दिया इससे अधिक मेरे जीवन में और कुछ नहीं हो सकता ओम नमस्षिवार हर हर महादेव हर हर महादेव आप से तो इस संसार की कोई भी घटना अंजानी नहीं रहता है आप किस घटना का उलेक कर रहे हैं दैत्य गुरू उग्रा पुत्र सेंदू दैत्य के प्रकट होने का द्रिश्य आपने ध्यान में प्रत्यक्ष देखाओ उस दुष्ट दैत्य की दुष्टता देखें अपने गुरू के अदेश क्यों बिख्षा करके आपके ना करना ऊस्विकार कर दिया को बो unis Eso you देव की आराधना करना चाहता है जिनोंने उसकी माता अद्यtaus तो चरी अगनी में बना दिया देटी गुरु शुक्राचारी यदि सिंदु देटी की श्रद्धा अधिती पुत्र सूर्यदेव में है तो रहने दीजे कैसे रहने देव भोले नाथ उसने अपने गुरु का आप मान किया है शिवारादलों को ठुकराया है उसकी दुष्टता को आप दंडित करें यही पा प्रणाम पितार्श्री मुझे देखकर चकेत होने की आवशकता नहीं है देटी गुरु मैं तो पितार्श्री भगवान शिव की इच्छा और परंदेव श्री महागणेश की महान लीला काही एक प्रतिक हूँ कि अच्छाु अच्छार यहें देट गुरु शुकराचारे की कि महागणेश की प्रतिक मुहीरेश्वर गनेश को देखकर पर Bowie अपने इंको नमं नहीं किना महादेव कि मुझे अग्यानिक है नमन की अद्बुच शक्ति का परिचे ने शुक्राचारे जब नमन करने के लिए आपके दोनों हाथ जोड़ते हैं और आपका मस्तख जुकता है तो आपके हर्दय का द्वार धुल जाता है आपका नमन स्विकार करने वाला बिना किसी उसका समाधान भी मयुरेश्वर गणेश ही करेंगे आप इनका पूर्ण समर्थन के साथ नमन करें जो आज्या बोले लांत नमन की अद्बुच शक्ति का ज्ञान आपसे पाकर मेरा जीवन धन्य हो गया ओम मयुरेश्वर आय नमहा मुझे चमा करें मयुरेश्वर स्टी गणेश परिचर नहोंने की कारण मैं आपको पैचान न सके अंजान में हुई मेरी स्पूल को आप चमा करें अप अंजान है मैं यह मान लेता हूं पर तु इतने भी अंजान नहीं है कि परम देवशे पिर भी मैं आपको सचे मन से शमा करता हूं और आपको विश्वास दिलाता हूं कि पाप का घड़ा भरने पर पिंदु दैति का सर्वनाश अवश्य होगा मयुरेश्वर श्री गणेश आपकी क्रिपा वचन सुनकर सिंदु दैति के प्रती मेरे मन में उमरती प्रतिशोद की ज्वाला को शांती मिली हूं मैं आपको सच्चे हिर्दे से धन्यवाद देता हूं आपकी जय हो हुले नाथ यदि आप आग्या दे तुम्हें एक निवेदन और करना चाहते हैं अवश्य आप अपनी आराधना करने वाले परतालवासी असुर देवान तक और नारान तक प्रक्रिपा करें उन्हें अपना वर्दान देकर अनुग्रहित करें ना जाने क्यों प्राया ऐसा प्रतीत होता है कि आप देत्य गुरु शुक्राचारी नहीं अपितु राजनीति के सर्वोच शिखर पर बैठे एक राजा है जो राजनीति के क्षेत्र में विजय पाने के लिए अपना पासा भेकता रहता है मैं कुछ समझा नहीं मादेव एक और तो आप सिंदु देत्य शिखर रहति द्था करोना चाहते है और दूसरी और नरानताव देवानता का उधार यह देट्य गुरु के लिए उसके सभी शिश्य समान रोने चाहिए शिव water है अभी देवांता कार नख को नमबई समय तक कपस्या करनी हो क्यूंकि उनको पिछले दुश कर्मों से मुक्ति प्राप्त करने में समय लगेगा देख्ट दुरू स्वर्ण जब अगनी में तपाय जाता है तभी वो आभुशन बनने के योग्य होता है इसलिए आप धैरी पूर्वक प्रतिक्षा करें जो आज्या भोले ना श्री महागणेश की क्रिपा से आपकी दोनों मनों कामनाएं अवश्य सफल होंगी आपका कल्यान हो ओम नमक्षिवा पिता श्री क्ये आप स्वयम अपने परम भक्त शुक्राचारे की कामनाएं पूर्ण नहीं कर सकते थे आपने ये कातवे श्री महागणेश के क्रिपा पर क्यों छोड़ दिया ऐ? मैयुरेश्वर आ हमारे मुख से असथ्यवचन कभी नहीं निकलते भविश्यम forbidden ए हध्यफमान में हमारे मुख से निकल चुका है और जो कुछ भी होगा श्री महागणीस के कृपा और उनकी एक्षा मात्र से होगा और उसके माध्यं श्री महागणीस के तीनों अव्तार मुणेंगे पिताश्री के वच्णों पर विश्वाफ रखे नती महरत जो कुछ भी होगा वह इसके कथन के अनुसार ही होगा कि मेरे जन्म को शाप्रित करने वाले सूरदेव मुझे दर्शन दे मुझे बताएं कि मैं अपने आपको सर्यो शक्ति संपन धैंद्यशक्ति का धारक कैसे बनाऊं शाप्रिती सही परंतु आप ही मेरे जन्म दाता हो और सथाने सुष्डेव। इन दशन देव। एब सोलिक्त मुझे दर्शन देव.. वत्त सिंडू। तुमने सच्चर फ्दया से मुझे पुकारा। हम तुमहरी माता कंपराद और पिछली सभी बातों को भूल कर यह प्रकळ हुए । देव देवेश्वर भगवान सूर्यदेव की जये विवस्वान भगवान सूर्यदेव की जये सिंधु हमारे भाई देवराज इंद्र ने हमें चुनोती दी है कि हमारा वर्दान पाकर भी तुम स्वर्ग विजय नहीं कर पाऊगे इस भी इन्द्र अपनी विशाल देव सेना के साथं एक युद्यों में परास्त करके तुम्हें नश्ट कर देंगे किहां कि आपके वर्दान की शक्ति के साथ कित वैंकर को खंडित कर दूँँगा मेरी महाप्राक्रमी और वर्दानी शक्ति के सामने इंद्र को पराजय स्विकार करनी ही होगी मुझे तुम्हारी शक्ति पर विश्वास है सिंधू परंतु शक्ति का दुरुपयोग मुझे प्रिये नहीं यदि मेरा वर्दान पाकर तुम अपनी शक्ति का दुरुपयोग न प्रकट करने का वर्दान देना चाहते हैं तो विलम क्यों भगवन विलम क्यों ए स्तान करें! वरदान पाने की योगटा प्रिकट करनी होती है सिन्थू योगजिता शूरिदेड? अपना मनोवानचित वरदान पाने के लिए अब तुम अपनी माता से भी अदिक निष्ठा के साथ हमारी आरधना सहित तपस्या का प्रारमन परो. जा बिना तपस्या के वर्दान प्राप नहीं हो सकता नहीं बिना तपस्या के वर्दान देना विधी और विधान के विरुप्त है हां हम तुम्हें विश्वास दिलाते हैं कि तुम्हारी तपस्या से हम शीगर प्रसंद होकर तुम्हें वर्दान देंगे जो आग्या भगव अब तुम्हारा अकार तपस्या के योगी हो गया है तुम्हारा कल्यान हो वच्छ तुम्हारा कल्यान हिख तुम्हार Row गेंे अम्हार्म ख्वान इश्वार्म अम्हार्म के ये योड्म्हार्म अम्हार्म बार्म लॉठदिटों आम्हार्म नसीया還'? आम्हार्म्हार्म दिवांतक नरांतक त्यों व्यर्थ परिश्रम कर रहे हो शुक्राचारे ने तुम्हें शिव आराधना का परामर्श दिया है कि इतनी लंबी तपस्या के पश्चात भी उनके आराध्य शिव शंकर तुम्हें वर्दान देने के लिए प्रकट नहीं हुए बंद करो ये शिव आराधना तुम दोनों परम पिता रह्मा जी के आराधना करो वे मेरे परम पिता है यदि तुम उनकी आराधना करोगे तो मैं तुम्हें उनसे मन चाहा वर्दान दिलवाऊंगी तीनों तारक उत्रों तारकाक्ष गमलाक्ष और विद्युन वाली ने ब्रह्मु देव से त्रिपुरों का वर्दान पाया है ये तीनों संसार का सर्वसेष्ट सुखभोग कर रहे हैं तुम दोनों भी ब्रह्मा जी के आराधना करो देवानतक देवानतक नरातक देट माता दिती तुमने हमारी वर्षों की सिवत पस्या को खंडित करके बहुत बड़ा प्राथ किया है तुम देट माता नहीं देट्यों की शक्त्रू हो शक्त्रू इस अप्राथ के लिए हम तुम्हें कदापी शमा नहीं करेंगे देट मात मैं तुम्हारी शुपचिंतक हूं मैं तुम्हें उचित परामर्ष देने के लिए यहां आई थी मेरा परामर्ष मान ले नहीं तुम्हारा कल्यार है यदि तुम्हारी शुपचिंतक होती तो हमारी तपस्या खंडित नहीं करती मैं तुम्हें इच्छित बर्दान दिलवाना मेरी चाथी हूं कि शिव आराधना का त्याग करके вмे QM those are PRAAMPITA ब्रह्मांजी की आराधना करो नहीं कि- कर हम असरों के आरात्य हैं हम उनकी तपस्या का त्याग नहीं करेंगे तो हमें शिव आराधना का त्याग करना ही होगा यह मेरी आज्या है तू कौन होती है हमें आज्या देने वाली हाँ यदि जिमित रहना चाहती है तो चली जा यहां से अन्याथा अमारा क्रोज तेना सर्व नाश कर देगा तुम देट्यमाता दिति की परमशक्ति से परशीत नहीं हो तुम्हारे अंत का कारण बन जाएगा भाया देवान तक यह दुश्टा इस तरह मानने वाली नहीं इसे दंडित करना ही होगा तुम ठीक कह रहे हो भाया निरान तक अब हम देट्यमाता दिति ने हमारी तपस्या पूर्ण नहीं दिए अब हम देट्य गुरु को क्या मुझ दिखाएंगे यहीं तो मैं भी सोच रहा हूं भाया देवान तक अब भगवान शिप भी हम पर प्रसने नहीं होंगे ऐसे स्थिति में हमारा पाताल लोग जाना ही उचीत होगा समय व्याद करने से उचीत होगा कि हम पाताल की ओर चले ना रायन ना रायन पाताल वासी देवान तक और नरांतक तुम दोनों इस प्रकार दुखी नहों तुम दोनों की तबस्या खंडित करने की दोशी देते माता दिती हैं। तुम दोनों नहीं। ये बात भजवान शिप से भी चिभी हुई नहीं है। कान हो तुम और हमें परामश क्यों दे रहे हो। मैं देवताओं का रिशी नारद हूँ। देवताओं के रिशी असुरों का परामश देने आये हैं। असुरों को नहीं, तपस्यों को। संसार में तपस्या करने वाला हर व्यक्ति नारद का मित्र है। अपनी भक्ति को सुद्रड बनाने के लिए उसे परामश देना नारद का कर्दव्य है। कहीं तुम्हें देवराज इंद्र ने तो नहीं भेजा है मूर्खता की बाते ना करो देवांतक और नरांतक तुम्हारे पातल लोग जाने की बात सुनकर देवराज इंद्र तो प्रसंद होंगे ही वे तुम्हें निरंतर तपस्या का परामश्ट दे नहीं सकते तो क्या हम अपनी खंडी तपसे का पुनय प्राराम कर सकते हैं? नाराइन नाराइन अवश्य दिवानत्य पो नरांतर अवश्य तुम्हे सच्चे मन से शिव आरादना प्रारंब कर देनी चाहिए भगवान शिव आशुतोषि वे अवश्य तुम्हारी तपस्या से प्रसंद होकर तुम्हे आशिरवाद देंगे नाराइन नाराइन आप विलम करना उचित में अभियान अरांतक हमें शिव आरादना आरांब करनी चाहिए